नमस्कार आईडीपी 24 न्यूस में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ पूजा शर्मा ग्राब मंगला में तालाब निर्मान के लिए निकले थे लाको रुपए लेकिन ये रुपया भी चड़ा भ्रस्टा चार के हथे यह तालाब लोगों के उपयोग के लिए बनाया गया था जो अब डबरा में तब्दिल हो चुका है चुनाओ के समय में निताओं द्वारा बड़े बड़े दावे किये जाते हैं लेकिन बाद में केवल भ्रस्टा चार ही नजर आता है मामरा तलाब को लेकर है जो सालों से बनी हुई है दरसल आज से लगभग तीन चार साल पहले मंगला पंचायत के द्वारा तलाब निर्मान के लिए लाखो रुपए की राशी निकाली गई थी लेकिन जितने पैसे निकाले गए थे उस हिसाब से तलाब का निर्मान नहीं किया गया जिसके चलते आज तलाब ने एक दलदल का रूप ले लिया है लोग इस तलाब में पूजा पाज की समागरिया ठंडा करने जाते हैं एक तरफ जहां तलाब संदरी करन की बात की जाती है तो वहीं दूसरी तरफ अपने तलाब होने की पहचान पूती सलाब के जिर्नोधार के लिए कोई भी कारिया नहीं किया गया अभी के लिए बस इतना ही तब तक के लिए हमें दीजे जावजात और इसी प्रकार की लेटेश्ट और रोज़क खबरों से जुड़े रहने के लिए IDP24 News और हां यूट्यूब में हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ की साथ बेल आइकन दबाना ना भूले